हेलो दोस्तो स्वागा था आपका अपने चैनल पे दोस्तो ट्रेन के कोचिस पे आपने नमबर्स दिखे होंगे जैसे की A1, A2, A3 क्या आपको मालूम है ये किन ट्रेन के कोचिस पे ये नमबर्स लगाय जाते हैं और इसका क्या मतलब होता है तो आज के इस वीडियो में हम आ प्राजदानी एक्सप्रेस हो गई दोरण तो एक्सप्रेस हो गई या फिर मेल और एक्सप्रेस ट्रेने हो गई इन ट्रेनों के सेकेंड एसी कोच जो रहता है उस पे नमबर्स A1, A2 लगाय जाता है जिन कोच पे A1, A2, A3 ये सम नमबर लिखे जाते हैं ये डिनोट करता ह है कि ये टू टायर एसी के कोचेस है अगर आप थर्ड एसी कोचेस में ट्रेवल करते हों तो उस पे नमबर्स रहेगा B1, B2, B3 स्लिपर क्लास पे रहेगा S1, S2, S3 अगर थर्ड एसी किनॉमी में अगर ट्रेवल करते हैं आप तो उस पे लिखा रहेगा M1, M2, M3 वैसे ही अगर जबी आप 2nd AC कोचेस में ट्रेवल करेंगे तो उस पे A1, A2, A3 नमबर्स लिखा रहेगा अगर ट्रेन में एक कोच है तो उस पे लिखा रहेगा A1, 2 कोच है तो उस पे लिखा रहेगा A2 अगर आप 2nd AC का टिकेट बुक करेंगे तो टिकेट बुक होने के बाद आप आपका seat confirm रहता है तो उस पर लिख के आएगा A1, 10, A2, 15, A3, 20 ऐसे करके आपका seat number रहेगा दोस्तो सेकेंड एसी कोच में travel करना बहुत ही आराम दायक माना जाता है जैसे कि आपने third AC में देखा होगा उसमें एक side में 3 seats रहते हैं उसके opposite 3 seats रहते हैं lower middle upper और side में 2 seats रहते हैं side lower और side upper वहीं पर आप second AC में जब यात्रा करते हैं तो इसमें आपको एक cabin में 2 seats रहेगा lower और upper उसके opposite से और side में 2 seats रहते हैं side lower और side upper second AC coaches में middle birth नहीं रहता है इसकी वज़े से यात्री अपना यात्रा comfortably पूरी कर लेते हैं second AC का जो coach रहता है वो पूरी तरह से वातानो कुलित रहता है इसमें जब यात्रा करते हैं तो जो नए LHB coaches आ रहे हैं उसमें आपको mobile और laptop चार्ज करने के लिए charging point मिल जाता है then फिर seat के निचे आप अपना luggage रख सकते हैं side table पे आप अपना lunch और breakfast कर सकते हैं इनके जो खिड़किया रहती है वो बड़ी रहती है और खिड़कियों पे curtains लगाए गए रहते हैं और एक खास बात यह रहते हैं कि जो आपका cabin रहता है उसमें भी curtains लगाए गए रहते हैं जो कि आपके privacy के लिए अच्छा रहता है वो आप यातरा के दौरान आपकी privacy maintain रहती है और जो side lower का और side upper का birth रहता है वहाँ पे भी आपको curtains लगाए जाते हैं जैसे कि आपका privacy maintain रहता है यातरा के दौरान दोस्तो second AC का जो ticket रहता है वो third AC से ज़्यादा रहता है दोस्तो second AC का जो coach रहता है वो सारे mail और express trains पर रहते हैं और जो premium trains हैं जैसे कि राजधानी express हो गया दौरंतो express हो गया इन ट्रेनों में भी second AC के coach लगाए जाते हैं जब आप premium trains जैसे राजधानी express हो गया इनके second AC कोच में ट्रेवल करते हैं तो आपको यातरा के दौरान फूड प्रोवाइड किया जाता है जिसका पैसा आपको यातरा के दौरान देनी के जरूरत नहीं रहती है क्योंकि खाने का पैसा जो आपका टिकेट रहता है उसके अंदर ही include किया गया रहता है तो time to time catering वाले आपको breakfast, lunch, dinner सर्फ करते रहेंगे दोस्तो जब second AC कोच में ट्रेवल करते हैं तो इसमें आपको linen services मिलती है जैसे की कंबल, चादर, बेडशीट और तक्या यहाँ पे जो कोच आटेनेंट रहते हैं वो आपकी हर प्रकार की साहता करता है आपको किसे जीद की requirement रहती है तो वो उसको पूरा करते हैं इसमें साफ सफाई का भी अच्छा क्याल रखा जाता है तो दो कोच रहता है उसको की अच्छे साफ सफाई की जाती है दोस्तो सेकेंड एसी का टिकेट बुक करने के लिए आप ओनलाइन आयर सेटी से का वेबसाइट आयर सेटी से का मोबाइल अप या फिर स्टेशन पर टिकेट विंडो काउंटर पर जाकर बुक कर सकते हैं दूसरे क्लास के मुकाबले सेकेंड एसी में ट्रेवल करना बहुत ही कमफरेटिबल होता है इसमें यातरी अराम से अपनी यातरा पूरी कर सकते हैं बीना एनी डिस्टर्बिंस के क्योंकि इसमें बाहर के वेंडर्स को आना अलाउड नहीं है और सेकेंड एसी कोच में पर लिखे जाते हैं होप ये जानकर ये आपको अच्छी लगी रहेगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो और आपको कुछ सीखने को मिला हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो को शेयर और लाइक करें अगर आपके कोई भी सवाल है वो आप हम कमेंड भी लिखे हम उस कैंसर देने की भरपूर कोशिश करेंगे तो चले दोस्तों इस वीडियो का अब हम यहीं पर समाप्त करते हैं और आप लोगों से मिलते हैं अपने अगले नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाए टे क्यार चैह हिंद